लो प्राइज का मसीन इधर है इसमें बारा और तेरा चलाने के लिए कोई दिक्कत नहीं है चला सकते हैं लेकिन वही अगर हेवी डाई चलाना है डाइमंड प्लेट बनाना है बफर प्लेट बनाना है तो अब तो आप तो यह एक ही लोग जो है ओडर दिये हुए है जो कि यह मसीन त्यार हो रहा है और उन्हीं का जो है वो मसीन रेडी हो रहा है तो दोनों मसीन जो है काफी सेग्मेंट में जो है वह रेडी किया गया है हुआ है । अ झाल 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 तो आप लोगों का बहुत सवाल था कि पूल चैनल बॉड़ी जो मसीन है वो किस परकार का होता है उसके बारे में बताई तो आज मैं कम्प्लीट आपको सॉलूशन ले के आ गया हूं कि सबसे हेवी मसीन डबल ब्लॉक बैरिंग में सिंगल डाई मसीन कौन सी है जिसमें 13 इंच 14 इंच और 15 इंच तक की डाई चलाने में आपको जो है प्रोब्लमों का सामना नहीं करना पड़े उस तरीके का मसीन जो है मैं ले करके आया हूं मैं अभी डायेक्ट जो है क्रिष्टा इंटर्प्राइज के मरिफ्रेक्सिंग प्लांट में हूं जहां पे जो है हर परकार की मसीन बनाए जाती है जैसे कि पेपर यहां बनाए जाता है तो आए आज मैं समझाऊंगा कि फुल चैनल बॉडी जिसमें आप 15 दौना फ्लेट थाली बनाने में कोई प्रोब्लम नहीं आए वैसा मसीन आपको बताने वाला हूं प्राइज बताने वाला हूं खरदारी किस परकार से कर सकते है यह जानकारी देने वाला हूं तो बने रहे वीडियो के अंतक और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये चैनल को सब्सक्राइब कर दिए चलिए शुरू करते आज के इस नॉलेज़वल वीडियो को सबसे पहले फूल चैनल वाड़ी के बारे में समझते हैं तो आप देख सकते हैं फूल चैनल वाड़ी का मतलब हुआ इसके निचली भाग में भी देख सकते हैं चैनल है बगल में भी चैनल है और इसके उपरी भाग में भी आप देख सकते हैं इसके उपरी भाग में भी जो ह चैनल लगाया गया यह टोटली अगर बात किया जाए तो टोटली फूल चैनल वाड़ी में जो है इसको त्यार किया गया है साथी साथ इसमें जो बेलन लगाया गया है लोक बेरिंग जो है लगाया गया है साथी आप देख सकते हैं कि यह अभी पेंट भी नहीं हुआ है और म करना परता है तो इसलिए मैं पहले ही आप लोगों को जानकारी दे रहा हूं कि आपको देख सकते हैं को लो प्राइज का मसीन इधर है इसमें बारा और तेरा चलाने के लिए कोई दिक्कत नहीं है चला सकते हैं लेकिन वही अगर है डाइमंड प्लेट बनाना है तो आपको इ निश्णा इंटरप्राइज हर परकार की मसीन जो है निर्मान करती है देख सकते इधर भी जो है बन रहा है यह जो है डंपल ब्लोक में ही बन रहा şekilde मारणी एक लोटा सिंगल ब्लोक में बन रहा है यानि इस चीद से साभित होता है कि आप जिस परकार का आडर देते इह कि जाए इसमें तो डबल ब्लोक बैरिंग 208 नम्मर लगा हुआ है और 16 इंच इसमें बेलन दिया गया है अगर आपका requirement होगा कि हमें 18 इंच बेलन में मसीन चाहिए तो 18 इंच बेलन में यह मसीन आपको बनके मिलेगा इसमें जो मोटर लगेगी यह मोटर लगेगी जो की सिंगल फेज बिजली से आप इसे चला पाईएगा और इसमें जो बनने वाला प्रोब्लमों का सामना नहीं करना पड़ेगा अब मैं आपको दिखलाता हूं कि और भी यहां कौन-कौन सी मसीन रेडी की जा रही है उसके बाद मैं इस मसीन का प्राइज बताऊंगा देखिए बहुत सारे लोग का requirement होता है कि हमें जो है पेपर प्लेट रोव मेट्रियल बनाने वाली मसीन पेपर लेमिनेशन मसीन भी जो है साथ में ही चाहिए तो वो भी आप पर्चेज कर सकते हैं जैसा कि यह मसीन आप देख रहे हैं तो यह एक ही लोग जो है ओर दिये हुए है जो कि यह मसीन तयार हो रहा है और उन्हीं का जो है वो मसीन रेडी होड़ा है तो दोनों मसीन जो है काफी हेवी सेगमेंट में जो है वो रेडी किया गया है पेपर लेमिनेशन मसीन दबल पिनियन में है और थिरी कटर के साथ इसमें बेस्ट जो है वो बेलन के साथ इसे रेडी किया गया है और रेडी करके दोनों जो है एक ही साथ जो है वो ले जाएंगे अब आगे मैं दिखाओ कि यह मसीन आप देख लीजिए इसमें भी यह डबल ब्लोक बैरिंग और चैनल बोडी दिया गया है और साथ ही इसमें भी जो है इस जगा पे जो है 16 इंच का इसमें बेलन लगाया जाएगा और मैं दिखाता हूं क 18 इंच बेलन वाला मसीन जो है वह इस परकार का होता है देख सकते हैं उस दोनों मसीन से जो है इसका साइज बड़ा है और यह अभी रेडी ही होड़ा है इसमें देख सकते हैं यह चार इंची का जो है यह चैनल इस पे लगा हुआ है और चायर इस मसीन की उचाई की बात की यह मसीन भी आपकोisel 17 में जो है हिसी बन के लेडी होगा紅iki मसीन है तो यहीं है कि आप जिस परकार का आपका मार्केट है और डाक करना है तो आपायर परेश की áchचिये आ पर बीजनेस लॉंग टाइमे तक चलेगा Suddenly । पार्ट मसीन की जो है छोटी से बड़ी से सभी पार्ट जो है एक्ष्ट्रा रखी हुई रहती है मनिफ्यक्टरिंग इस्टोर के अलावा जो अगर प्रोब्लम आ रहा है तो उसके लिए आपको भटकना नहीं पड़ेगा और आप कहीं से जो है मसीन लिए हुए हैं और पार् पारत में कहीं भी अगर आप मंगाना चाहते हैं तो आप जो है इस वार्ष्ट्रेप नमर पर कॉंटेक्ट करके आप ओनलाइन ओर करके कूरियर के माध्यम से मंगा सकते हैं इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि फोन पे या गूगल पे के माध्यम से आपको जो है प पहले करना पड़ेगा सो दोस्तों मैंने वीडियो के माध्यम से आप लोग को बताया हूं कि फूल चैनल वाड़ी वाला जो मसीने होता हो किस परकार का होता है और आपको सही रूप से बिजनेस को चलाने के लिए लोंग टाइम तक वर्क करने के लिए आपको जो है भी मसी मसीन खरीदना ही पड़ेगा नहीं तो आप 5,000-10,000 के चक्कर में लो क्वालिटी का मसीन खरीद लिजेगा और बार बार वो खराब होगा तो आपका क्या होगा कि उसमें इन्वेस्टमेंट जादा लाएगा और बात में अगर जोड़िएगा तो इस से ज्यादा पर जाए किसी भी मसीन का उचाई नहीं होता है इतना इसका उचाई है और उपर चैनल नीचे चैनल बेरिंग के पास डबल चारिंज का चैनल दिया हुआ है तो आप समझ सकते हैं कि किसी भी तरीके का भाब रेशन ये नहीं करेगा और अगर आपको इसके साथ पेपर प्लेट रोमे चाहिए तो उन सभी चीजों का जो है मेनिफेक्ट्रिंग यहां किया जाता है तो मसीन को समझने के लिए बिजनेस को समझने के लिए या फिर खरीदारी करने के लिए आप जो है वीडियो स्कीन पर दिये हुए नमर पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं अथवा डिप क्रिफ्टिशन के बारे में समझ कर और बेंस बिजनेस टार्ट कर सकते हैं तो दोस्तों आज के वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखे करके और आप लोगों के लिए जानकारी खटी करके वीडियो के माध्धम से मैं आप लोगों को बताऊंगा मिलते हैं अब अगले वीडियो में एक नए आडिया के साथ तब तक के लिए जय हिंद बंदे मात्रम